नमस्कार, स्वागत आप सभी का आपके साथ मैं हूँ पुनीत मिश्टा, चतीजगर राउंड अप आप देख रहे हैं चतीजगर दिव्यांग सेवा संघ ने एक बड़ा आरोप लगाया है संघ का ये आरोप है कि सरकारी नौकरियों में 50 पीसद दिव्यांग फर्जी हैं पूरा मामला क्या है इस रेपॉर्ट में आपको दिखाते हैं महराश्टर की ट्रेनी आईएस पूजा खेड़ कर ये नाम इन दुनों सुर्ख्यों में है पूजा पर फर्जी दिव्यांगता प्रमान पत्र के जरीए नौकरी हासल करने का आरोप है इस मामले के बाद सरकारी नौकरियों में नियुक्ति की प्रक्रिया पर सवाल उठ रहे हैं आखिर कितनी और पूजा खेड़ कर है ये पूछा जा रहा है और इस बीच 36 गर दिव्यांग सेवा संग ने बड़ा आरोप रगाया है संग का आरोप है कि सरकारी नौकरियों में 50% दिव्यांग फर्जी है बड़ी गरबर कितने खेड़ कर 36 गर दिव्यांग सेवा संग का आरोप सरकारी नौकरियों में 50% दिव्यांग फर्जी, 36 गर पीसी में फर्जी वाड़े का आरोप, 21 लोगों ने फर्जी प्रमान पत्र के जरीए हासिल की नौकरी 36 गर दिव्यांग सेवा संग ने 36 गर पीसी में भी फर्जी तरीके से नौकरी पाने का आरोप लगाया है आरोपे की प्रदेश में डेपिटी कलेक्टर से लेकर कई अधिकारियों ने फर्जी दिव्यांगता सर्टिफिकेट के आधार पर नौकरी हासिल की है 36 गर दिव्यांग सेवा संग ने आकड़ा भी दिया है बता है कि कितने लोगों ने फर्जी प्रमाणपत्र के आधार पर नौकरी हासिल की फर्जी दिव्यांग का सर्टिफिकेट के सारे यहां हजारों पूझा खिडगर के रूप में नौकरी कर रहे हैं लेकिन दुख का विशाई यह है हमारा जो संग है लगतार तीन वर्सों से सिकायत पे सिकायत करवाही चाह रहे हैं सिकायत कर रहे हैं लेकिन कोई भी प्रकार की जो है करवाही अभी तक सासन प्रसासन की ओर से नहीं मिला है और जो फर्जी दिव्या हैं उनको बचाने की कारे कर रहे हैं सासन प्रसासन और इसी बात पे हम तंग आ करके आने वाले शमय में 21 तारीक को उग्रांदुलन करेंगे जिसका समस्त जिम्मेदार सासन प्रसासन की होगी बरी गर्भर कितने खेड़ कर फर्जी दिव्यांग सर्टिफिकेट के आधार पर नौकरी हासल करने के आरूपो पर मंतरी शाम बिहारी जैसवाल ने कारवाई की बात कही है दिखे ऐसे कोई भी सिकायत सरकार के पास आते हैं तो उस पर सरकार निश्ची दूरुप से जांच कराएगी और कोई भी बेक्ती हो फर्जी सर्टिफिकेट का धार पर चाहे वो दिव्यांगता को हो चाहे फर्जी पढ़ाई के डिग्री हो या किसी परकार का फर्जी जाती हो निवास हो, किसी भी प्रकारकेट जो फर्जी प्रमाट पत्र के माध्यम से कोई भी नोकरी कर रहे होंगे उनकी बिल्कुल जाच कराई जाएगी और जाच कराकर जो भी कानुन के तहत कारवाही होगी ओ किया जाएगा तो क्या 36 गड़ में भी दिव्यांगों के कोटे पर फर्जी तरीके से नोकरी हासल की जा रही है क्या यहां भी कई पूजा खेड कर हैं इन आरोपों पर मंत्री ने आक्शन की बात कही है और दिव्यांग संग ने भी आंदुलन की बात कही है न्यूज 18 के लिए राइपूर से यूगल तिवारी के रिपोर्ट राइपूर से आकाश शुकला हमारे समधता हमारे साथ जुड़े वे हैं सीधे उनहीं के पास चलते हैं और उनसे इस पूरे मामले में बात करते हैं नाकाश ये मामला बहुत ज्यादा गंभीर है और साथ ही साथ कुछ नाम भी बताए जा रहे हैं कि कहां कितने पदों पर ये फर्जी तरीके से फर्जी सर्टिफिकेट से भरती हो गई लेकिन स्वास्त मंत्री कह रहे हैं कि शिकायत आएगी तो जहांच करेंगे इस मामले की गंभीरता को देखते हुए तो तुरंत जहांच शुरू होनी चाहिए मामले हैं कि राज्य प्रसासनिक सेवा के महत्वण पदों पर फर्जी दिव्यांगता सर्टिफिकेट लगा कर लोगों ने नौकरी पाया इसमें सास से अधिक जो हैं डिप्टी कलेक्टर छे नायाप तसीलदार और लेखा दिकारी समेत कई जो हैं बड़े प्रसासनिक तरीके से लगा कर नौकरी पाया गया है इसकी सिकायत लगातार होती रही है लेकिन किसी तरीके से कारवाई नहीं हुई है मामला सदन में भी उठा था दिव्यांगता सर्टिफिट और फरजी जाती प्रमान पत्र के आधार पर नौकरी लगने सरकारी नौकरी लगने को ले स्वास्त के मामले को लेकर विदान सभा में खूब हंगामा हुआ CIG के report भी पेश की गई तो कहा गया कि ये पुरानी सरकार के ये जो हैं ये काम का निकल कर सामने आ रहे हैं लेकिन विधान सभा में इस मामले को लेकर अगर चर्चा हुई है तो यहीं पर इस बात की खोशना हो जानी चाहिए कि पूरे मामले की जाच की जाएगी क्योंकि ये क येवल मामला फर्जी सर्टिफिकेट का नहीं है उन लोगों का भी है उन पात्र लोगों का है जिनका हक किसी ने फर्जी सर्टिफिकेट बनबा कर छीन लिया देखे इसको एक तरीके से बड़ा सिंडिकेट मान सकते हैं क्योंकि महत्वपूर्ण और बड़े पद हैं राजय प्रसासनिक सेवा के जिसमें 36 गड़ सरकार में कई महत्वपूर्ण जगों पर विभागों पर जो है ऐसे अधिकारी का भी जह है और कहीं न कहीं उस पर जो आरोप लगते हैं और जाच के लिए कारवाई के लिए जब नोट सीट आगे बढ़ती है फाइल आगे बढ़ती है तो उन फाइलों को दबा दिया जाता है समाने प्रसासनिक पाग के कई बड़े अधिकारी जिनको संग्यान लेना चाहिए लेकिन एक तरीके से ये प्रसास सेवा और कई बड़े पदो पर नौकरी पाया है लेकिन कारवाई नहीं होती है फाइले दबा दी जाती है अब इसका कारण क्या है ये प्रसासनिक इसतर पर ही बताया जाएगा लेकिन लंबे समय से इसकी जांच और इन पर दोस्यों पर जो है वो कारवाई की मांग उड़ कब संग्यान लिया जाता है शिकायतों की बात कही गई की शिकायते आएंगी तो फिर देखेंगे लेकिन शिकायते तो सामने हैं और सीधे सीधे गंभीर अगर आरोप लगाए जा रही हैं और सीधे सीधे किसी ने फरजी सर्ट्विकेट के आधार पर नौकरी हासिल कर ली अगर ये आरोपे तो पूरे मामले की जाँच तो तुरन तो होनी चाहिए, अब क्यों इंतजार हो रहा है, ये थोड़ा समझ से परे है, चलिए बहुत शुक्रिया आकाश इस तमाम जानकारी के लिए, बाचीत के लिए, बढ़ते आगे सुकमा की बात करेंगे, पांच नकसल किया और सरेंडर करती है, चलिए बिलास्पूर की बात करेंगे, यहां पर मलेरिया का कहर लगातार दिन बदिन बढ़ता ही जा रहा है, कई लोगों को मलेरिया अब तक चपेट में ले चुका है, और अब तो लोगों की जान भी जा रहे हैं, पर फिर से एक मरीज ने जान दे दी मलेरिया की चपेट में आकर, इलाज के दौरान एक मरीज की मौत हो गई, सिम्स में इलाज चल रहा था, गंभीर हालत में लाया गया था, कोटा स्वास्त केंद्र से दरसल उसे यहां रैफर किया गया था, इसके बाद का जा रहा है कि स् उसे कोई दिक्कत नहीं, मलेरिया के होने के बाद उसकी जान गई, तो कहीं ने कहीं, मलेरिया कितनी तेजी से फैल पर आए, यह से पता चल रहा है, जश्पुर में मवेशी तसकरों पर एक्शन लिया गया, पुलिस ने चे मवेशी तसकरों को गिरफ़तार किया है, और इन तसकरों को गिरफ़तार करने के बाद इनके कबजे से 22 मवेशी तसकरों को छुड़वा भी लिया गया, इसके बाद मवेशी तसकरों का जुलूस भी निकाला गया, एक्स्क्लूजिव तस्वीर भी आपको हम दिखाते हैं पुलिस पुलिस पुली सब्सक्रों की तस्वीर सामने आई है, एक यूवक को बांध कर पूरे प्लेट फॉर्म पर घसीटा गया, पैरों में बांध दिया गया था उसके एक कपड़ा और उसे घसीटा गया, पुलिस चुप चाप यहां सब कुछ देखती रही जिसमें पुलिस वाले नजर भी आ रहे हैं कोई पीड घुमाता नजर आ रहा है तो कोई कुछ करता हुआ नजर आ रहा है ऐसा लग रहा है कि यहां पर कुछ हो ही नहीं रहा है लेकिन यहां यह सब कुछ चलता रहा है कुछ तस्वीरे भी कैद हुई पताया जा रहा है कि स्टेशन पर ठेले वालों ने बिस्किट का पैकेट चोरी करने पर युवक को पकड़ा और उसे बेरहमी से डंडों से पीटा गया और बाद में युवक को बांध कर पूरे प्लेटफॉर्म पर घसीट कर ले गए इसके बाद आरपी एफ के जवान मूख दर्शक बने रहे इस घटना के होने के दौरान भी अब जी आरपी ने मामला दर्च किया है और चार आरोपियों को गिरफ़तार किया है बालाओत की बात करेंगे जहाँ पर बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता हैं देवलाल चाकुर और इनके फार्म हाउस में मर्डर की वार्दात से संसरी फैल गई यहाँ पर एक शक्स की जिसकी उम्र करीब पचास साल बताए गई उसकी खुन से लख पतलाश में भी दारदार हत्यार से हत्या के बाद आसपास जमीन पर खुन बिखरा मिला पूरा मामला डॉंडी लोहरा थाना इलाके का इसकी पहचान पचास साल के संज़ थाकुर के हाँस का दूसरा चौकीदार जो है उसी ने इस वारदात को अंजाम दिया है क्योंकि म्रतक ने आरोपी के पत्नी से छेर्टार की ती जिसके बाद कुल हाड़ी से उसे मौत के खाट उताथ कर गया बात अगली खबर की करेंगे सारंगड़ बिलाईगड़ में स्कूल को धमकी दी गई है और एक नहीं तीन स्कूलों को धमकी दी गई है बम से उलाने की धमकी दी गई है बोईर डीह में दरसल ब्लाक बोर्ड पर ये धमकी लिखी गई थी सरकारी स्कूल के ब्लाक बोर्ड पर इस प्रकाइड से धमकी दी गई थी कि 15 अगर से पहले बम भटेगा और तीनों स्कूल तयार रहे दैशत में हैं अब गाम के लोग पूरे मामले की जांच में पुलिस जुटी हुई है दुरग की बात करेंगे वियापारी का लाकों का सोना पार सुपेला के लक्षमी मार्केट में बारदात गाड़ी से चोरों ने उड़ाया सोना सी सी टी वी की जांच कर रहे पुलिस आरुपियों की तलाश में पुलिस जुटी है कुर्बा में कोईला खदान में लग गई आग चार दिन से आग धदक रही है लगतार आग फैल भी रही है दो दिन से खदान में उत्वादन प्रभावित हुआ है और आज पास के अलाखों में खत्रा बढ़के आए 36 गड़ में बारिश कहर जारी बारिश से जन जीवन प्रभावित है बलादा बाजार में बारिश से नदी नाले उपान पर हैं सिमगा विकास खंड में दर्चूरा बांध तूट गया जिससे कि सड़क पर बारिश का पानी भर गया कई गावों को जाने वाला रास्ता बारिश से जन जीवन प्रभावित हुआ है कई गावों का जिला मुख्याले से संपर ककटा हुआ है नदी नाले यहां पर उपान पर हैं नगर सेना के जवान बीमार लोगों को अस्पताल पहुँचाने में मदद कर रहे हैं नवजात और एक महिला को पेधा कवाली नदी पार का रहस्पताल पहुँचाया गया और विलासपूर की भी तस्पीर आपको हम दिखाते हैं जो आपर तेज बहाओ के चलते हैं शुहर के कई लाकों में पानी भर गया है कोई जगह लोगों के घरों में घुटनों तक पानी भरा हुआ है नालों की सफाई समय से नहीं हुई इसके बाद ये स्थिती बनी हुई है इसलिए लोग खुद नाले में उतार सफाई करते हुए नदर आए हैं विलासपूर वही जिला जहां पर मलेरिया तेजी से पैर पसा रहा है और अगर ऐसे हालात होंगे तो क्या स्थिती और नहीं दुर्ग की बात करें तो यहां पर शिवनात नदी में लगातार पानी छोड़ा जा रहा है और इससे शिवनात नदी खत्रे की निशान के उपर जा चुकी है बाल आयू ही है खत्रा बरकरार है मुगरा जलाशे से फिर से 10,000 क्यूसिक पानी छोड़ा गया और मामरा एनिके पर 10 पीड से उपर पानी बह रहा है अलर्ट कर दिया गया है आसपास की कम जांजगीर चांपा में शिवरी नाराएंड में महा नदी का जलिस्तर बढ़ता जा रहा है महा नदी के शबरी पुल पर लापरवाही भी नसरा रही कभी भी यहां हाथसा हो सकता है पुल से बच्ची च्वलांग लगा रहे हैं सुरक शाटली को इंतसाम ही है कोड़नगाओं में भारी बारिश से हालात बिगड़ गए अंदुरुनी ग्रामीन इलाकों में सबसे ज्यादा हालात खराब बताए जा रहे हैं कहीं पर पेड़ गिरे हुए हैं तो कहीं सडके तूटी हुई है आदवाल से अलमेर मार्ग पर पुलिया जो बनी थी वो भी तूट गई है पुलिया तूटे के वज़े से हाथ से किया श्रंका भी बनी हुई है बात बिलासपूर के फिर सकते हैं जहां पर नदी नाले उफान पर हैं लगातार बारिश से उफान पर नदी नाले चल रहे हैं कलेक्टर अभी शरन बाल नियंत्रन समेत सभी अधिकारिय किया है तेज बारिश से जन जीवन खासा प्रभावित हुआ है बार्श ने पटने के लिए तैयारियां अब तेज की गई कि अधिव लिए कि अधिए ने ने चासा प्रभावित है प्रभावित अला बारिश प्रभावित है तेज कि अधिए शर्भावित हैं अगे बढ़ते हैं गर्याबंद में स्कूल की छट का प्लास्टर गिर गया बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं और जहां गिरा है वहाँ पर बच्चे पढ़ाई कर रहे थे लेकिन बाल बाल उनकी जान बच गई चुरा ब्लॉक के चुरकी दादर प्राद्मिक स्कूल का ये घटना है घटना बताई जारी है हादसा यहां पर हुआ पचास चातर उस वक्त जब ये प्लास्टर गिरा है तब पचास चातर यहां पर पढ़ाई कर रहे थे आठ महीने पहले ही भवन की मरमत का काम किया गया था और लगाता है यहां पर फिर भी सीपेज हो रहा था प्लास्टर का एक बड़ा हिसा तो उच्टर गिर गया समय रहते हैं शिक्षक्ति फूल बूल से चातर बाहर निकल गए ठेकेदार के काम पर भी सवाल उठना लाज़मी सी बात है और मध्यप्रदेश के सिवनी से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सिवनी में एन जी टी यानिकी नेशनल ग्रीन ट्रिबिनल का एक बड़ा आदेश सामने आया है दल सागर तालाप को लेकर ये बड़ा आदेश है फूच ओवर ब्रिज का पिलर तोड़ने के आदेश हैं सभी चार पिलर चार हफते में तोड़ दिये जाएं एक दश्रम आठ आठ करोर की लागत से ये फूट ओवर ब्रिज बन रहा है एंजी टी ने माना है कि ये वेट लेंड प्रोटेक्शन रूल का उलंगन किया गया है और इसी लिए सारे पिलर आला कि अभी तो ये बना भी नहीं है लेकिन उसके पहले ही वेट लेंड प्रोट आ रहे हैं एंजी टी की तरफ से ये फूट ओवर ब्रिज जो तयार किया जा रहा था और इसकी लागत एक करोड अठासी लाख रुबर बताएगे लेकिन वेट लेंड प्रोटेक्शन नियम जो है उसका उनलंगन किया गया ये एंजी टी याने ग्रीन ट्रिबिनल ने दे दी गया अजार हमारे समधता हमारे साथ फोन लाइन पर चुड़े हुए हैं उन से जानते हैं पूरे मामले को समझते हैं कि आदेश जो आया है ये लोगों के लिए तो परिशानी भरा हो सकता है क्योंकि मांग कर रहे होंगे अजार ये फूट ओवर यहां से कुछ निक है जहां पर एक कोट ओवर ब्रिश निर्माड कार करीब 2022 में सुक्रत हुआ था और इस निर्माड कार का भूमी पूजान जो तद्काली मुक्त मंत्री सिवरासिंच वहां थे उन्होंने किया था करीब एक करोड अठी लाग रुपे की लाज़ा से ये पूट ओवर ब्रिश बनाया जाना था लेकिन इस पूरे मामले की एक जो अधिविक्ता है इस निर्माड कार नहीं आता था लेकिन अब नियम परिवर्दित हो गया है जिसके बाद इस पूरे मामले में एंजीटी ने संग्या लिया है और कारवाई करते हुए नियुमो को लंकर माना है और खिलाल जो अधिकारी हैं नगरपालिका के हैं जो इस खानी विधाया के हैं और नगरपालिका अधिक्शन वो इस पूरे मामले को लेकर सुपरिन कोर्ट में जाने की बात कह रहे हैं और वहां से नहीं मिलने की बात कह रहे हैं बहुत शुक्री आपका इस जानकारी के लिए झाल झाल